हेलो गाइस, आप देख रहे हैं thegeniusfactor. तो आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस क्या है। उससे पहले जानते हैं कि वायरस क्या होता है। वायरस एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो बैक्टीरिया से भी छोटा होता है और जीवित कोशिकाओं के अंदर ही ये वृद्धि करते हैं। शरीर के बाहर आते ही इनकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन पुनः शरीर में जाने पर ये फिर से जीवित हो जाते हैं। तो अब बात करेंगे कोरोना वायरस क्या है। कोरोना वायरस एक वायरस नहीं बल्कि ये वायरस का एक ग्रुप है जिसमें सात वायरस पाए गए हैं। इस वायरस की शुरुआत चीन से हुई थी जो अब बढ़कर सत्तर देशों में पहुंच चुका है। चीन के बाद साउथ कोरिया, इटली सबसे ज़्यादा प्रभावित देश हैं, तो वहीं ईरान भी इससे पीछे नहीं है। और अब तो ये वायरस इंडिया में भी पहुँच चुका है। इंडिया में अब तक अट्ठाईस लोग इस वायरस से प्रभावित चल रहे हैं। अब जान लेते हैं कि कैसे फैलता है यह वायरस। इस वायरस के फैलने की चार वजह हो सकती है। पहला, आप संक्रमित व्यक्ति के पास कितने देर तक रहे। दूसरा, आप संक्रमित व्यक्ति के कितने पास गए। तीसरा, उस व्यक्ति के छींकने या खांसने पर आपके ऊपर छींटे पड़े। चौथा, आपकी उम्र और स्वास्थ्य की वजह से भी आप में यह वायरस फैल सकता है। अब जान लेते हैं कि इस बीमारी के लक्षण क्या क्या हैं। इस बीमारी के लक्षण बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक का बहना, गले में खराब जैसी समस्या उत्पन्न हो सकती है। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति में बहुत तेज़ी से फैलता है, इसलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। तो अब बात करेंगे कोरोना वायरस से कैसे बचा जाए। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से बचने के लिए निर्देश जारी किए हैं। इनके मुताबिक हाथों को साबुन से धोना चाहिए, अल्कोहल आधारित बैंड रब का इस्तेमाल किया जा सकता है। खांसते और छींकते समय नाक और मुंह में रुमाल या टिश्यू पेपर से ढककर रखें। जिन व्यक्ति को कोल्ड और फ्लू के लक्षण हो उनसे दूरी बनाकर रखें। अंडे और मांस के सेवन से बचें। जंगली जानवरों के संपर्क में आने से बचें। इससे बचने के लिए लोग ज़्यादातर मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले सर्जिकल मास्क वायरस के मामले में यूँ तो सीमित सुरक्षा प्रदान करती है, लेकिन इसकी डिमांड दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा है। ऑनलाइन सामान बेचने वाली कंपनी अमेजॉन समेत तमाम बड़े मेडिकल विक्रेताओं का कहना है कि उनके पास जो मास्क है वो बहुत तेज़ी से घट रही है। अब जान लेते हैं कि भारत में इसके मौजूदा हालात क्या है। जानकारी के अनुसार शुरुआत में केरल के तीन लोगों के संक्रमित होने का पता चला था। उनके टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव पाए गए थे, लेकिन उन तीनों को पूरे इलाज के बाद छुट्टी दे दी गई है। उसके बाद तीन और मामलों की पुष्टि हो चुकी है, जबकि छह लोगों को निगरानी में रखा गया है और जाँच रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। इन सभी को आइसोलेशन सेंटर में रखा गया है। अब जान लेते हैं कि भारत सरकार की क्या तैयारी है। स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि देश कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार है और किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने लोगों को आश्वस्त करते हुए कहा है किसी को डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है। सरकार पहले ही दिन से मुस्तैद है ताकि भारत में वायरस का संक्रमण ना फैले। साथ ही अगर कुछ मामले सामने आते हैं तो उनका पूरा इलाज किया जा सके, ऐसी व्यवस्था है। उन्होंने कहा है कि सरकार हर फ्रंट पर तैनात है, वो चाहे एयरपोर्ट हो, आइसोलेशन सेंटर हो या फिर अस्पताल, हमारी पूरी तैयारी है और नियमित तौर पर इसकी जांच की जा रही है। स्वास्थ्य मंत्री का यह भी कहना है कि स्वास्थ्य मंत्रालय की टीमें लगातार दौरा कर रही हैं। उन्होंने इस बात से इनकार किया कि इसकी रोकथाम संभव नहीं।